हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mumbai Indians versus Lucknow Super Giants के बीच खेले जाने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में। तो इस फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे ड्रीम टीम के बारे में कि क्या मेन टीम हो सकती है, कौन सी बैकअप टीम हो सकती है, कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, किसे हमें कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है, क्या दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाकर हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर चल रहे हैं बड़े गिव अवे, रोजाना एक लाख रुपए तक आपको गिव अवे वहां पर मिल रहे हैं और आज आपके पास है टीवी वगैरह जीतने का भी, तो जरूर से जुड़ जाइएगा। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, Money Guruji नाम से हमारा टेलीग्राम है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टीम परफॉर्मेंस के बारे में। तो भैया टीम परफॉर्मेंस आप देखोगे, मुंबई इंडियंस की टीम ने अभी तक इस सीजन में पांच मुकाबले खेले, लेकिन पांचों के पांचों मुकाबले हारे हैं। वहीं पर लखनऊ की टीम ने भी पांच मुकाबले खेले, तीन मुकाबले जीते हैं, वहीं पर दो मुकाबले इन्होंने हारे हैं। अब फ्रेंड्स हम जानेंगे प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में कि कौन से प्लेयर बहुत ज़्यादा जरूरी इस मैच में हो सकते हैं। रोहित शर्मा की अगर मैं बात करूं तो इस ग्राउंड पर जो इनका रिकॉर्ड है बहुत ज़्यादा खराब है। हालांकि बहुत ज़्यादा खराब तो नहीं कहूंगा कि एवरेज प्रदर्शन कहूंगा, क्योंकि चार मैच इन्होंने इस ग्राउंड पर खेले हैं, 93 रन बनाए हैं, वो भी 21 की एवरेज से। लेकिन किसी भी टूर्नामेंट का जब सिक्स गेम ये खेलते हैं तो इनका एवरेज बहुत कमाल का हो जाता है, लगभग अट्ठावन का इनका एवरेज हो जाता है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। फिर हम बात करें के एल राहुल की, जो कि बहुत कमाल की फॉर्म में नजर आ रहे हैं। चौदह मैचों में छह सौ इकसठ रन इन्होंने बनाए हैं मुंबई के सामने, वो भी साठ की एवरेज से। फिर फ्रेंड्स हम बात करें कुणाल पंड्या की, तो भैया कुणाल पंड्या को लोग अवॉइड कर कर चलेंगे, लेकिन ये अच्छी तरह से जानते, पहले मुंबई टीम के प्लेयर थे तो वीकनेस वगैरह सब ये जानते, कमजोरी जानते हैं मुंबई की, तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं। फिर हम बात करें जेसन होल्डर की, तो भैया जेसन होल्डर ने बहुत कमाल किया है मुंबई के सामने, दो मैचों में छः विकेट निकाले, वहीं पर आवेश खान ने दो मैचों में पांच विकेट निकाले। तो ये जो दो प्लेयर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं। वहीं पर रवि बिश्नोई ने भी अच्छा काम किया है, चार मैच में पांच विकेट निकाले हैं और तीनों ही मेन गेंदबाज भी है सामने की टीम के। अब फ्रेंड्स बात करें पिच रिपोर्ट के बारे में, तो भैया अधिकतर जो मुकाबले खेले जा रहे हैं वो मुंबई के ग्राउंड पर खेले जा रहे हैं और मुंबई के जो मोस्टली जो पिचेस है वो बल्लेबाजी अनुकूल पिचेस है। जैसा कि आप देख सकते हो इस ग्राउंड पर जो एवरेज स्कोर है फर्स्ट इनिंग का वो ही एक सौ पिचासी का है। तो कहने का मतलब हमें एक सौ सत्तर प्लस के स्कोर, एक सौ सत्तर के करीब स्कोर तो हमें इजीली देखने को मिल सकता है। यहाँ पर सोलह मुकाबले हुए, उसमें से आठ मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, आठ मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। हाईएस्ट और लोवेस्ट की बात करूँ तो आप देखोगे दो सौ बारह का हाईएस्ट बना है, एक सौ पंद्रह का लोवेस्ट बना है। फ्रेंड ध्यान रखना, एक दो मैच के यहाँ पर मैंने रिकॉर्ड जो है इंक्लूड नहीं किए, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि रिकॉर्ड अपडेट नहीं होते और काफ़ी बार ये होता है कि मैच रनिंग होते हैं, तो इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। स्कोरिंग पैटर्न आप देखोगे काफ़ी कमाल का नजर आता है, डेढ़ सौ से कम एक भी बार नहीं बना है, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में तीन बार बने हैं, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में आठ बार बने हैं, एक सौ नब्बे से ऊपर पांच बार बने हैं। तो कहने का मतलब मुझे जो रेंज नजर आती है इसमें नजर आती है एक सौ सत्तर प्लस स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। और फ्रेंड्स अभी, अभी आप देखोगे जो ipl में रन बने हैं इस ग्राउंड पे वो भी आप देख लीजिए, एक सौ सत्तर, एक सौ उनबे जो कि एक सौ सत्तर से ऊपर का स्कोर है, दो सौ दस, दो सौ ग्यारह वो भी एक सौ सत्तर से ऊपर का स्कोर है। फिर आप देखोगे एक सौ अस्सी ये भी एक सौ सत्तर का ऊपर का स्कोर है। फिर एक सौ उनबे, एक सौ नब्बे ये भी एक सौ सत्तर का ऊपर का स्कोर है और दो सौ पंद्रह, एक सौ इकहत्तर ये भी एक सौ सत्तर का ऊपर का स्कोर है। तो कहने का मतलब ईजिली हमें एक सौ सत्तर प्लस स्कोर इस मैच में देखने को मिल सकता है। बात कर लें दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उसी लिंक से हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। बात कर लेते हैं मुंबई इंडियन की टीम से। तो आप देखोगे रोहित शर्मा के साथ में ईशान किशन आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर डी ब्रेवी से सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, कायरन पोलार्ड, तो नंबर छः तक इनकी बल्लेबाजी हमें नजर आती है। फिर हम बात करेंगे रिली मिरत अगर इस मैच में खेलते हैं या फिर इनके जगह कोई दूसरा भी खेल सकता है। फिर मुरुगन अश्विन है, जयदेव उनादकट, बसिल थम्पी और जसप्रीत बुमराह। तो मुंबई की जो टीम है कुछ इस प्रकार हमें देखने को मिल सकती है। लास्ट मैच की अगर मैं गेंदबाजी की बात करूं तो बसिल थम्पी ने चार ओवर में सैंतालीस रन देकर दो विकेट लिए थे। उनादकट ने चार ओवर में चौवालीस रन देकर एक विकेट लिया था। बुमराह ने चार ओवर में अट्ठाईस रन देकर एक विकेट लिया था। मुरुगन अश्विन ने चार ओवर में चौंतीस रन देकर एक विकेट लिया था। टाइमन मिल को कोई विकेट मिला नहीं था। काफी लोग इन्हें अवॉइड कर कर चलेंगे, लेकिन बहुत अच्छा गेंदबाज है, कभी भी ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकते हैं। बात कर लेते हैं लखनऊ टीम से। तो लखनऊ टीम से आप देख लीजिए केएल राहुल के साथ में क्विंटन डिकॉक को आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर आप देखोगे मार्कस स्टोइनिस लास्ट मैच में खेले थे, अड़तीस रन की बारी खेली थी। दीपक हुड्डा एवरेज प्रदर्शन देते आ रहे हैं, हालांकि पॉसिबिलिटी ये भी है कि शायद इस मैच में गेंदबाजी करें या ना करें, करें तो कितने ओवर करेंगे वो देखने वाली बात होगी। फिर आयुष बडोनी है, कृष्णप्पा गौतम लास्ट मैच में दो विकेट लेकर गए थे। फिर कृणाल पंड्या, जेसन होल्डर, दुष्मंता चमीरा, आवेश खान और रवि बिश्नोई। तो इस टीम की आप गेंदबाजी देखो, कृष्णप्पा गौतम, कृणाल पंड्या, जेसन होल्डर, दुष्मंता चमीरा, आवेश खान, रवि बिश्नोई, तो मतलब सभी के सभी बहुत अच्छे गेंदबाज इस टीम में। इस बात को आप ध्यान में रखकर चलना, जो बॉलिंग अटैक इनका हमें नजर आता है। और दीपक हुड्डा भी गेंदबाजी कर सकते हैं, मार्कस स्टोइनिस भी गेंदबाजी कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी टीम हमें नजर आ रही है, वो आ रही है लखनऊ की। तो मुझे तो ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं जीतने के लखनऊ के, वो बाकी देखेंगे कि मुंबई की बल्लेबाजी किस तरह से खेलती है। लास्ट मैच की गेंदबाजी की बात की बात की जाए, चमीरा ने कोई विकेट लिया नहीं था, चार ओवर गेंदबाजी की थी। होल्डर ने चार ओवर में पचास रन जरूर दिए थे लेकिन दो विकेट लिए थे। रवि बिश्नोई ने चार ओवर में ओनली उनतीस रन दिए। आवेश खान ने चार ओवर में इकतीस रन दिए, एक विकेट। वहीं पर कृष्णाप्पा गौतम ने अच्छी गेंदबाजी की थी, चार ओवर में तीस रन देकर दो विकेट लिए थे। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या टीम हमारी हो सकती है, कौन सी मेन टीम होगी और कौन सी बैकअप टीम होगी। तो फ्रेंड्स पहले तो मैं आप सभी को ये fan2play app, जैसा कि आप इंटरफेस देख रहे हो, जो ये ऐप देख रहे हो, fan2play app देख रहे हो, fan2play app की मेन टीम और बैकअप टीम दूंगा। उसके बाद ड्रीम की आपको मेन टीम और बैकअप टीम दूंगा, तो प्लीज़ पूरा देखना वीडियो को। तो चलिए पहले तो आप सभी को बता दूं, fan2play app अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी, तो एक बार जाकर डाउनलोड जरूर करना। डाउनलोड करोगे जो बोनस मिलेगा हंड्रेड परसेंट लीग चलती रहती है, तो हंड्रेड परसेंट बोनस से आप खेल सकते हो। फिर जो बोनस आपको मिलता है पच्चीस परसेंट बोनस आप ग्रैंड लीग, पच्चीस परसेंट तक बोनस आप ग्रैंड लीग में भी यूज़ कर सकते हो। और पहले डिपॉजिट पर ये ऐप आपको दो सौ परसेंट तक का बोनस भी दे रहा है, तो बहुत अच्छा ऐप है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जरूर से जाकर चेक कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं टीम की। तो पहले तो मैं आपको एक टीम बता दूंगा, उसके बाद डायरेक्टली टीम के प्रीव्यू बताऊंगा। पहले हम देख लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। तो विकेट कीपर सेक्शन में आप देखोगे ईशान किशन है, लोकेश राहुल है, क्विंटन डिकॉक, तीनों ही ओपनर को मैंने अपनी टीम में लिया है। फिर आप देखोगे रोहित शर्मा, तो यहाँ पर रोहित शर्मा मेरी टीम में आ जाते हैं।
रोहित शर्मा को यहाँ पर लिया है जो कि फोर्थ ओपनर, मतलब चारों ही ओपनर मेरी टीम में आ गए। फिर सूर्य कुमार यादव का अच्छा प्रदर्शन रहा है। फिर आप चाहें तो दीपक हुड्डा को ले सकते हो, आयुष बडोनी को आप लेकर चल सकते हो, या फिर तिलक वर्मा का भी ऑप्शन है, इनमें से आप किसी को भी लेकर चल सकते हो। तो दो ऑलराउंडर मैंने लिए हैं, जेसन होल्डर और मार्कस स्टोइनिस को। हालांकि मार्कस स्टोइनिस गेंदबाजी करेंगे या नहीं करेंगे वो देखने वाली बात होगी। फिर आप चाहें तो कायरन पोलार्ड को ले सकते हो, कुणाल पंड्या को आप ले सकते हो, Krishnappa Gowtham grand league pick आपके लिए बन सकते हैं। बाकी नीचे के ऑप्शन सारे रिस्की रहने वाले, हालांकि डी ब्रेविस लास्ट मैच में काफी कमाल का खेले थे, आप चाहे ले सकते हो, क्रेडिट देखकर मत लेना, प्लेयर बहुत अच्छा, इसे आप अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। फिलहाल मार्कस स्टोइनिस और मैंने यहाँ से लिया है जेसन होल्डर को। चार गेंदबाज मैंने लिए, जसप्रीत बुमराह, आवेश खान, रवि बिश्नोई और फोर्थ जो मेरे गेंदबाज रहेंगे वो रहेंगे टाइमन मिल्स। अब ऑप्शन आपके पास बसिल थम्पी का भी है, मुरुगन अश्विन का भी है, ऑप्शन आपके पास चमीरा का भी है, तो ऑप्शन आपको बहुत देखने को मिलेंगे, जयदेव जयदेव उनादकट भी है, तो इनमें से आप किसी को भी अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं टीम के कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, पहले तो मैं आपको fan2play app की मेन टीम और बैकअप टीम दिखा देता हूँ, फिर ड्रीम की दिखाता हूँ। तो fan2play app की जो मेरी मेन टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। क्विंटन डिकॉक, लोकेश राहुल को मैंने लिया है, फिर मार्कस स्टोइनिस टॉप थ्री बल्लेबाज मेरी टीम में आ गए। फिर यहाँ से रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन टॉप प्लेयर आ गए, तो बल्लेबाजी मेरी स्ट्रॉन्ग हो गई। फिर Jason Holder, Ravi Bishnoi, Avesh Khan team के मेन गेंदबाज, टाइमन मिल, जसप्रीत बुमराह टीम के मेन गेंदबाज। तो ये काफ़ी अच्छी टीम मुझे नजर आती है। इसी से आप कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हो अगर आपकी इच्छा है कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने की। तो सेकंड जो मेरी बैकअप टीम रहेगी, बैकअप टीम में मैंने थोड़ा सा चेंजेस किया है। बैकअप टीम में मैंने क्या किया, विकेट कीपर कैप्टन में विकेट कीपर प्लेयर मेरे सेम रहेंगे, बल्लेबाजी में सूर्य कुमार यादव और रोहित शर्मा मेरे सेम रहेंगे। फिर यहाँ से मैंने लिया है जसप्रीत बुमराह, रवि बिश्नोई और होल्डर मेरे सेम रहेंगे। तीन प्लेयर मैंने चेंज किए, दुष्मंता चमीरा विकेट टेकिंग गेंदबाज, डी ब्रेविस जो कि गेंदबाजी भी कर सकते हैं, हालांकि बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और कायरन पोलार्ड कभी भी धमाका कर सकते हैं। मतलब आप जानते हो जब बल्लेबाजी करने आ गए इनके आगे दिन हुआ तो ये गेंदबाजी भी करते हो बल्लेबाजी भी करते हो, तो मेरी ये बैकअप टीम ये रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं ड्रीम टीम के बारे में। उससे पहले fan2play app जरूर डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और टेलीग्राम की लिंक भी आपको वहीं पर मिलेगी। तो फ्रेंड्स, मेरी जो ड्रीम टीम है वो कुछ इस प्रकार रहने वाली है। यहाँ पर आप देखोगे विकेट कीपर मेरे फिक्स रहेंगे, क्विंटन डिकॉक, लोकेश राहुल और ईशान किशन। बल्लेबाजी में मैंने रोहित शर्मा को लिया है, सूर्य कुमार यादव, स्टोनिस, तो यहाँ तक मेरी टीम परफेक्ट नजर आती है। फिर यहाँ पर मैंने डी ब्रेविस को लिया जो कि बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, टीम को जरूरत पड़ती है तो गेंदबाजी भी करते हैं। दुष्मंता चमीरा, जसप्रीत बुमराह, टाइमन मिल और मैंने लिया है रवि बिश्नोई का। तो ये टीम रहेगी। सेकंड टीम की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बाकी मेरी जो ड्रीम की जो मेन टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। Quinton de Kock, Lokesh Rahul, Ishan Kishan मेरे फिक्स रहेंगे। रोहित शर्मा, स्टोनिस को यहाँ पर मैंने लिया और यहाँ पर मैंने दीपक हुड्डा को लिया है सूर्य कुमार यादव की जगह। यहाँ पर डी ब्रेविस की जगह मैंने होल्डर को लिया है। जेसन, जसप्रीत बुमराह, आवेश खान मेरी टीम में आ जाते हैं, टाइमन मिल और रवि बिश्नोई। तो चॉइस आपकी, आपको किस टीम से खेलना है, मैंने मेन और बैकअप टीम दोनों ही आपको दिखा दी। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और fan2play app भी डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you very much.